अगर अभी तक हमारे चैनल अपने सब्सक्राइब कर लिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लिए ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन्स मिलती रहे हमारा टेलिग्राम के उपर गूरूप है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसको भी आप जोइन कर सकते हैं व कि थे पूरा वरा वीटेशन एक्ट हम रिवाइस करेंगे इस वीडियोगे इंदर चलिए स्टाइट हमारा लिमिविंटेशियन इसuß किया काता है पुरे ऑल अ इडिया में यह चैन्ट करते है are को इसका इसे क्वग्क रोगो डिक्क्रेस्ट गोघ्ट सब्सक्राहं साथ आपलाई करने का इसन सेग्जिवों ईप्रेटर्ट बताता है और ब्लिकेंट का इंदर रिफ्लिक्षिंट यह इंपोर्टेंट है application includes petition यह चीज याद रखने है प्री में आता है question to see bill of exchange includes hundi and a check यह question भी important क्योंकि negotiable instrument के अंदर कुछ और definition दे रखिया कि below exchange लिए बट limitation के अंदर hundi को और check को include किया गया यह याद रखना है आपको bond की definition हम चोड़ सकते हमें नहीं पढ़नी बॉन्ड की टूई देखे defendant क्या होता है defendant के अंदर क्या include होएंगे वह वाली person कोई भी right drive कर रहा है executor administrator और अधर representative ठीक है है सिर्फ यह याद रखना है two i के अंदर plaintiff की definition है ठीक है फिर हमारा आता है period of limitation यह बहुत important है period of limitation की definition हमें याद गरनी है two j के अंदर है period of limitation वह वाला period होता है जो इस act के schedule ने बताया और प्रिसकर्ड पिरिड वह होता है जो इस act के provisions के दुरू हम compute करते है ठीक है guys two j के अंदर काफ important है two k promissory note नहीं पढ़ना है two l suit suit important है क्योंकि यह हाँ पर negative definition दीगी है suit के अंदर क्या include नहीं होगा आपका appeal और application suit के अंदर include नहीं होगी ठीक है two l याद रखना है two m taught हम पढ़ सकते हैं बाग की इतनी important नहीं है trusty वाली हमें नहीं पढ़ने है ठीक है अब चलिए start कोते section 3 देखिए section 3 काफ important है bar of limitation यह क्या बात कहता है यह suit पर अप्लाई होता है appeal पर अप्लाई होता और setup as a defense ठीक है second session कहता है कि हम suit को institute का मान लेंगे ordinary case यहां पर ordinary case लिखा हुआ है यह याद रखना है वहाँ पर कुछ यह लिखा जाए न स्पेशल केस तो गलत हो जाएगा यह सिर्फ ordinary case की ठीक है टू भी देखिए set of और counter claim की बात करता है set of counter claim को trade करेंगे separate suit को कॉशन आया हो है काफी बार set of counter claim को हम क्या मांते separate suit मैंने भी पूछा था पिछे विदियो थे limitation at mc की उसकी ठीक है तो इसको हम क्या मनेंगे separate suit set of counter claim को set of कब से माना जाएगा जिस दिन प्लेट इसे दिन हमने इस तूट एंसितुट गया और प्लीड क्या सेट विए उस दिन से माल लेंगे ठीक है और काउंटर क्लेम का आपको कॉट में हम करें ठीक है तूसी है इंपोर्टन नहीं है नॉटिस ऌफ मोशन के लिए जब आप प्रोपर ओफिसर को दोगे तब सेक्शन फॉर देखिए सेक्शन फॉर क्या कहता है आपका एक्सपारी ओप्रिसकर्ड बिरेट कोट क्लोज की बात करता है ठीक है यह सूट अपील अप्लिकेशन तीनों पर अप्लाई होता है जब कोट रहे हो पनागी तब आप किसे के अंदर मतलब यह सब पर अप्लाई होता है यह एक्सेप्शन है सेक्शन 3 की सेक्शन 3 बार ओफ लिमिटेशन कहते हैं बट यह कुछ टाइम परिए आपको एक्सेंट कर देता है जैसे कंटोनेशन ऑफ रिले की अप्लिकेशन फ्रेशन फाइफ में लगती है एपको क सब्सक्राइब करता है यह चाहिए अगर दो डिसेबलीटी रहेगी तब तक तक ताइम पर इस्टार नहीं होगा अगर दो डिसेबलीटी आगी तो दोनों सीज जाएगे तब स्टार्ट हो जाएगा ठीक है और एक जब तक डिसेबलीटी आपकी इसको ध्यान रखना है कि लिगल डिसेबलीटी सीज होगी और उसके बाद उसकी डेथ हो रही है तो वह जो टाइम पिरेट है उतना ही टाइम पिरेट मिलेगा उनके लिग सक्ष्चन आपको बात करते हैं हैGr इंच्शन का खिआ कि प्रोवीजओ का और सेक्शन 7 का ती क्या कहता है कि सैक्शन 6 और सेक्शन 7 आपके राइट ऊप्रएम्टिंट के ऊपर नहीं होंगे और यह अपके उत और अप्लिकेशन के ऊपर अप्लाई और मेक्सिमि में 5 इवारेंगे करेंगे थीन साल का यह डारेट कोशिण आया हो प्र एक्जाम में काफी बार पुछा है कि कि इससे बात करता है और इन इयबलीटी की बात करता है कि एक बाद होगी और उसके बाद कोई भी सब्सीकुंट डिसेबिलीटी आ रही है तो आपका जो टाइम प्रेट स्टार्ट हो गया था वो चलना नहीं रुकेगा बट इसके अंदर एक सब्सक्राइब को ठीक है चलिए आगे चलते हैं 10 के अंदर हमें क्या रखना है तो यहां पर इसके अंदर कोई भी टाइम पीरिड नहीं है आपको बार नहीं करता आप कभी भी लिमिटेशन आपकी खतम नहीं होती है आप कभी भी सूट इंस्टिट्ट कर सकते हैं ठीक है सेक्शन 11 हमें याद करना है सिर्फ इससे कोई कोशन नहीं आता सिर्फ यह आता कि सेक्शन 11 आपको किसी से डील करता है तो इन्टू सूट्स ओन कॉंट्रेक्ट्स ठीक है अब स्टार्ट हो रहा है हमारा कॉंप्यूटिशन वाला यह काफी इंपोर्टेंट है पहले तो हमें याद रखने हैं कॉंप्यूटिशन जो है पिडिड ऑफ लिमिटेशन की कौंसे सेक्शन स्टार्ट हो रही सेक्शन 12 से सेक्शन 12 अपकी लीगल प्रोस्टिडिंग की बात करता है सब सेक्शन इसका अपील सूट और अप्लिकेशन का हम टाइम प्रिडिड करेंगे तो जो फस्ट दे होगा हमें टाइम लगा है कोपी अप्टेन करने में उस डिकरी की उस सेंटेंस की उस ओडर की जिसकी हम अपील करना चाहते हैं जिसकी हम रिवीजन करना चाहते हैं जिसकी हम रिवीव कराना चाहते हैं जिसकी हम रिवीव करना चाहते हैं तो जहां आपने अप्लिकेशन लगाई है appeal के लिए और जो time requisite आपको लगा है उस copy को obtain करने के लिए ठीक है जिसकी भी आप degree order की review revision करान जाते है और जो आपको copy लेने में जिज्मेंट की वो time लगा है वो exclude कर लिया जाएगा यहां पर requisite time requisite का मतलब है properly required इस पर question आया हुआ है याद कर रहा है कि जब तक आपने application लिए उससे पहले court ने जितना भी time लिया हम उसको exclude नहीं करेंगे आगर आपने application लगा दिए उसके बाद court को time period ले रही है आपको वो copy वायरा प्रवाइड करने में तो वो exclude कर दिया जाएगा section 13 के हम अंदर हमें सिर्फ इतना याद रखना है कि section 13 कि से deal करता है proper person से deal करता है ठीक है कब जब लगा दी made और rejected यह चीज़ याद रखनी है और कुछ नहीं suits appeal पे apply होता है आपका section 13 section 14 देखी क्या करता है section 14 करता है bona fide in court of without jurisdiction सिर्फ इसकी heading याद रखने हैं आपको direct question इसमें से सिर्फ यह आते हैं और एक यह question आता है इसमें से कि किस वज़े से defect of jurisdiction और other cause of like nature other cause of like nature और due diligence की वज़े से चला रहा था यह मैं सिर्फ आपको जो important words section वो बता रहा हूं यह suits और applications पे apply होता है subsection 2 इसका कहता है application की बात करता है सेम जो subsection 1 में किती suit के बाद वही है some defect of jurisdiction और other cause of like nature की वज़े से हम नहीं कर पाए उसमें गलती से हमने first code के अंदर suit institute कर दिया तो वह आपका time period substitute कर दिया जाएगा subsection 3 important है इसमें question भी आया हुआ है previous question papers अगर देखो कि आप कई status में आया हुआ है यह आपको याद देखना है कि कौन से order का exception है order 23 of the CPC and rule 2 exception अब इसके अंदर explanation काफ इंपोर्टेंट है क्योंकि यह दोनों दे काउंट कर रहे हैं जिस दिन आप लगा रहे हो वह वाला दिन और जिस दिन आपकी एंडर यह बॉट दे काउंट की जाएंगे अपील को अगर resist कर रहे हैं तो हम प्रोजीट कर रहें मिस्जेंट रोफ पार्टीज और कोज ओफ एक्शन आपका क्या होगा कोज ओफ लाइट नेचर होगा है एस पर क्या है सब सेक्शन टू ऑफ सेक्शन 15 के ओपर कि नॉटिस का टाइम पर और जितना भी पर हमें लगाए प्रीविस कंसेंट और सेंक्शन लेने का गवर्रमेंट का याईनि अधर एथरोटी को वह आपको एक्शलूट कर दिया जाएगा ठीक है अब हम दोनू दे काउंट क प्रोसीडिंग की और वाइंडिंग प्रोसीडिंग की इसके इंदर त्री मंत्स याद रखने की तीन महिने का ज्यादा टाइम दे दिया देगा बाकि एक्स्टूट कर दिया जाएगा ठीक है फिर सब्सेक्शन फूर आपको याद रखना है सेल को सेट साइट कराने के इसके अंदर 16 के अंदर आपको सिर्फ याद रखना है सेक्शन 16 किसके उपर अप्लाई नहीं होता सेक्शन 17 आपको याद रखना है कैसे 17 से खतरास fraud or mistake and concealment तीन बाते हैं इसके अंदर fraud, mistake, concealment सिर्फ यह याद रखना और कुछ याद नहीं रखना 17 के इंदर ठीक है fraud आपको पताए कि कौन करेगा defendant का fraud होगा या उसके agent का होगा हाँ इसके अंदर एक चीज़ याद रखनी है यह वाली जो प्रोवीजो इसका कि आपको within one year application लगाने पड़ेगी जिस दिन आपका fraud वो जो हट जाएगा जो भी आपके उपर judgment डेटर ने fraud commit के था या force लगा रखा था जिस दिन वो खतम होगया या आपको पता लग गया उसक इसका अप्लिकेशन लगाने पड़ेगी फ्रोपर्टी या राइट की लिए ठीक है उसके अंदर अक्नॉलेजमेंट क्या होगी बी मेड़िन राइटिंग साइंड राइटिंग साइंड बाई ठीक है या तो वह खुद राइट खुद लिख के देगा या उसका कोई साम में बट आप उसके कंटेंट्स के और एविडेंस नहीं दे सकते ठीक है एक्सिन के अंदर कहा गया है कि आपकी जो अक्नॉलेजमेंट होगी वह मतलब रिफ्यूजल भी हो सकती है सेट आफ क्लेम कर रहा है वह भी हम अक्नॉलेजमेंट मान सकते हैं ठीक है कि किसी और व प्रेशन के अंदर यह आप दोनुं का इफेक्ट बता रहे है अक्नॉलेजमेंट का किसी और परसंट के द्वारा कर दी तो इसके अंदर हमें सिर्फ याद रखना है कि जो परसंट डिसेबलीटी में है उसके अंदर क्या-क्या इंक्लिट होगा लॉफल गार्जिन कमेटी म आपको कंडोनेशन डिलेगी बात करता है क्योंकि यह कहता है कि अगर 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 कर रहे थे उसके वजह से भी नहीं कर पाए तो आपका टाइम प्रेट एक्सेंट कर दिये जाएगा ठीक है जिस दिन आप पार्टी बनाएंगे उस दिन और कुछ याद नहीं कंडिन ब्रीच और इसके अंदर एक चीज याद नहीं राइट भी ओना चाहिए और अपका कंडिन ब्रीच भी नीच ठीक है सेक्शन 23 सूट फ़र कंपेंसेशन फॉर एक्स नोट एक्स नेंबल विदाओ स्पेशल डेमेज यह सिर्फ उन सूट से उपर अप्लाई होता है जिनके स्पेशल डेमेज होता है इंजरी रिजल्ट होई कि तभी आप सूट इंस्टीट कर सकते हो दरवाइस नहीं कर सकते ज सेक्शन 25 इंपोर्टेंट है क्योंकि यह इसमेंट की बात करता है अगर आप इसे इंजोए कर रहे हैं विदाओ इंटरॉप्शन 20 साल के लिए ठीक है तो वह आपका इसमेंट एपसलूट और इंडिफीजिबल राइट हो जाता है बट इसके अंदर क्या है आपको विदिन कि एक्चुल दिस्ट के जाहरा साल का इसमेंट होना हाँ ठीक है सेक्च्ट प्वेसिक्स सेक्ट था क्या क्या कहता है हमारे सस्ट्वेंटे सीगर इंञेंट का इसन मेंद्द ृजिंड प्रोप्रंटSen का क्यों कुंति पर देदा है सक्टिक हू एप्रैसी पोप सर्वेंन् तर्म 3 years से ज़्यादा तीन साल से ज़्यादा तीन साल से ज़्यादा आपको याद रखना है ठीक है दी है उस दोरान कोई उस प्रोपरटी के ओपर बंदा इसमेंट इंजोई कर रहा है तो वहला टाम प्रेड आपका एक्स्लूड कर दिया जाएगा बट इसके अंदर 27 most important section of the limitation act 1963 because यह exception है एक जनल रूल था हमारा कि भिया limitation आपकी remedy खतम करता है राइट को बार नहीं करता बड section 27 क्या करता है कि मैं तो remedy भी खतम कर रहा हूं और राइट को भी बार कर रहा हूं तो आपको क्या याद रखना है remedy और राइट सिर्फ एक सेक्षिन है जो section 27 के अंदर है और section 27 को हम एडवर्स पोजिशन के नाम से भी जानते है एक्सिंग्यूश्मेंट ऑफ राइट टू प्रोपर्टी ठीक है अगर सूट ऑफ सूट फॉर कोई स्पेशल या लोकल लो है जिसने मना कर रहा है वहां पे अप्लाई नहीं होता मैरे जो डाइवोर्स से रिलेटिड कोई भी लो है उस पी अप्लाई नहीं होगा और section 25 26 के अंदर जो इसमेंट का मिनिंग है वहां पे अप्लाई नहीं होगा जा इंडिन एक्ट अप्ला इस एक्ट के आने से पहले तो वह अगर टाइम पिरिट नहीं बचावा तो आपके खतम हो जाएंगे ठीक है यह था हमारा लिमिटेशन एक्ट की क्विक रिविजन आपको अच्छी लगया तो लाइक करना वीडियो को शेयर करना और कमेंट करना अगर किसी और इमिटेशन एक्ट आपको प्रोहिबीट करता है रेमिडी को राइट को नहीं करता बट इसकी एक एक्सेप्शन है सेक्शन 27 जो राइट और रेमिडी दोनों को खतम कर देता है ठीक है गाइस मिलते नेक्स वीडियो में ओके बाई-बाई-बाई टाटा सी यू टिक केर